असलाम अलेकोम आज मैं आपको बताऊंगी कि मैंने ट्रिपल कट क्रीस लोग कैसे मनाया है मैंने याँ बी एच कॉस्मेटिक का ब्रस लिया है और जाकलीन हिल की पैलेट में से मैं ये यल्यू शेड ले रही हूँ और उसको मैं अपनी लिट पे लगा रही हूँ बैक एं फोर्थ और सर्कूलर में ब्लेंडिंग करूंगी मैं उसी कलर से सबसे पहले हम कलर को बिल्ड करेंगे यह मैं ऐसा ट्रांजिशन कलर यूज करूंगी इस कलर को अब मैंने यहां पे मरून शेड लिया है और यह बहुत प्रसाइस प्रश है उससे मैं आर्ज ड्रॉ कर रही हूँ जिस तरह हम लेट को कट करेंगे उसी तरह मैं हाई शेड़ को अपलाई कर रही हूँ यहां पे भी हम सबसे पहले कलर को बिल्ड करेंगे कॉर्णर पर हाके हम एक आर्ज बनाएंगे जितना इनहांस हमारी कट क्रीस्ट होगी जितना इनहांस हमारा कलर होगा उतनी अच्छी हमारी कट क्रीस कर लुक आएगा हम मैंने आपे मार्फी का ब्रश लिया है सबसे पहले तो हम कॉर्णर ब्लैंड करेंगे तब पर उसके बाद हम आखे की तरफ आएंगे कॉर्णर की ब्लैंडिंग पे जादा फूकस करना है यहां पर मैं बैक अन्पोर्ट ब्लैंडिंग करेंगे अब मैंने आप रेवलूशन की करवर एंड कंसील पैलेट ली है और यह मैंने फ्लैट ब्रश लिया इससे मैं कंसीलर अप्लाय कर रही हूं अपनी लिट को कट कर रही हूं और अब मैंने एंगल ब्रश से यह ब्लैक शेड लिया है और मैं यहां क्रीस के ऊपर ब्लैक शेड को अप्लाय कर रही हूं इस तरीके से अप्लाय करना है ब्लैक शेड के कंसीलर के पास नाए शेड और अब मैंने वही ब्रश लिया है इसकी मैं ब्लैंडिंग कर रही हूं सिर्फ हम उपर की तरफ ब्लैंडिंग करेंगे ख्याल रखें के शेड नीचे ना आए अब मैंने यहां पर दुबारा आर्च को अब मैंने यहां पर दुबारा आर्च को इन्हांस कर रहे हैं और मैंने यहां पर बी एच की फॉइल आईस से गोल्डन शीड लिया है जो कि मैं अपनी हाफ लिट पर अपलाए करूंगी सिर्फ उपर की तरफ दुबारा कंसीलर लगाए हैं लेट को दुबारा कट कर आए अब मैंने जैकनी ने इनकी पैलेट में से हाफ कट कर रही हूं मैं क्रीस और मैं ब्लू लगा रही हूं शेड रही हूं मैं नीची की तरफ ला रही हूं और इसमें से डार्क नेवी ब्लू कलर है वह मैं अपलाए कर रही हूं अपनी हाफ लिट पे वाटर लाइंग पर काजल लगाएं यह हमारा लुक हो गया है कब्लीट उमीद करती हूं आपको फ़संद आएगा सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए कामेंट कीजिए अंटिल दैन अलाफेज